हेलो बच्चा लोग, स्वागत है आपका अपने चैनल commerce guruji पर। और बहुत दिनों से बच्चे पूछ रहे थे, सर कॉपी चेकिंग को लेके क्या अपडेट निकल के आ रही है आपके पास, क्या-क्या खबर है आपके पास, सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह वो मैं आज आपको समझाने वाला हूँ। हुआ क्या है चीज़ों का, बच्चों को ग्रेस मार्क्स मिले या नहीं, सब चीज़ें। देखो सबसे पहली बात, जो कॉपी चेकिंग है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है बेटा। जितना भी आपका इवेल्युएशन का काम था, चाहे आपकी टेंथ क्लास हो चाहे आपकी ट्वेल्थ क्लास हो, वो चेक हो चुकी हैं सारी, ये काम डन हो चुका है कंप्लीटली। बच्चों के मन में आ रहा है सर रिजल्ट की एक्सपेक्टेड डेट हम कब तक रख सकते हैं? बेटा रिजल्ट की जो एक्सपेक्टेड डेट है वो 15 मई से लेकर 22 मई के बीच में एक्सपेक्ट की जा रही है, ये रिजल्ट आ सकता है। चलिए अच्छी बात है। सर सब्जेक्ट वाइज रिजल्ट कैसा रहा है, कॉपी चेकिंग कैसे हुई है, ग्रेस मार्क्स कितने मिले, मिले या नहीं मिले? सर ग्रेस मार्क्स कितने मिले? देखिए ग्रेस मार्क्स ओवरऑल अगर देखी जाए, सभी टीचर से बात करने का, सभी क्या बहुत सारे टीचर से बात करने के बाद सिक्स मार्क्स तक ग्रेस मार्क्स गए हैं। बात करी जाए साइंस स्ट्रीम की, और सेम कुछ कह रहे हैं सात, कुछ कह रहे हैं छः, कुछ कह रहे हैं सात, कुछ कह रहे हैं छः, तो हम बीच का ही ले लेते हैं, कम कम ही उम्मीद कर ले लें, सिक्स मार्क्स की ग्रेस मार्क्स गई है। ग्रेस मार्क्स जब भी अलाउ करी गई है या जब भी अलाउ की जाती है जब बच्चा पास होने के कगार पर नहीं पहुँचता है, और ये कोई ऑफिशियल नहीं होता, कहीं लिखा नहीं जाता कि ये ग्रेस मार्क्स से पास किया गया है। जो पासिंग मार्क्स गेट कर लेता है, जो पासिंग मार्क्स लिया आता है, उस बच्चे को ग्रेस मार्क्स की ज़रूरत नहीं पड़ती और उन्हें ग्रेस मार्क्स नहीं दिए जाते। कॉपी का जो चेकिंग हुआ है वो काफ़ी ज़्यादा लीनियंट रखा गया है। हालाँकि कॉपी में काफ़ी ज़्यादा गलतियां भी पाई गई, बच्चों ने आंसर्स उतने अटेम्प्ट नहीं करे, उतने वर्ड्स नहीं लिखे हैं, एक्यूरेसी ठीक नहीं था, न्यूमेरिकल्स ठीक नहीं थे, लेकिन उन सबको नेगेटिव पॉइंट को हटा करके जितने भी टीचर्स हैं, जितने भी हमारे एच ईज थे, सबसे पहले तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा एच ई का कि जिन्होंने काफ़ी कोऑपरेट किया है। बहुत सारे एच ई ने कोऑपरेट किया है कि बच्चों का साल बर्बाद ना हो, कैसे ना कैसे स्टेप मार्किंग देके कहीं लिखा है अगर उसने, उस तरीके से बच्चे को पहुंचाया गया है। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, जिन पेपर में आपको पासिंग मार्क्स 27 था, उसमें अगर बच्चे के 21 तक पहुंचे हैं, उसको पास किया गया है, चाहे वो फिर स्टेप बाय स्टेप चेक करके या अटेम्प्ट के नंबर देके या लीनियंट मार्किंग को देके, इस तरीके से। जिन बच्चों को पासिंग मार्क्स 23 चाहिए थे, यानी कि 70 आउट ऑफ में से था, उनको 17 अगर मार्क्स तक पहुंचे गए हैं, उनको पास किया गया है। सेवन मतलब कि हो सकता है 23 मार्क्स जो हमारे साइंस वाले बच्चे हैं उनके लिए है। ऐसा नहीं है, देखिए ये आप भी जानते हैं कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, लेकिन मैं उम्मीद करूंगा कि मेरे जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, भगवान करे वो पास हों। लेकिन उम्मीद ये करी जा रही है कि करीब इस बार का रिजल्ट 91 परसेंट से लेकर 94 परसेंट तक हो सकता है। बट देखो, हमें हर चीज़ के लिए तैयार रहना है। सबसे पहली बात, निराश नहीं होना है। टोटल ये निकल के आ रहा है कि आपका रिजल्ट बहुत जल्दी अनाउंस हो सकता है, ठीक है ना। और बस अब आपको अगर आगे जो कोर्सेज वगैरह करने हैं उसके लिए कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी, आप वहाँ जाके सपोर्ट कर सकते हैं, पूछ सकते हैं मेरे से, ठीक है ना। तो ये है आज की पूरी डिटेल जो मेरे पास है इन्फॉर्मेशन। कुछ सब्जेक्ट्स की भी है मेरे पास, अकाउंटेंसी, बिजनेस, इको की ओवरऑल, तो वो मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूंगा एक दो दिन बाद। हालांकि ओवरऑल रिपोर्ट जो है वो ये है। तो वीडियो पसंद आई हो यारों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करेगा, शेयर ज़रूर करेगा। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, love you all.